दोस्तों, इस video में मैं आपको दिखाऊंगा कि किसी का भी आप live location जो है वो किस प्रकार से आप ट्रैक कर सकते हो। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गणेश, आप देख रहे हैं technical teacher. चलिए आज कुछ नया सीखते हैं।
तो दोस्तों अगर आपको विक्टिम का location ट्रैक करना है, ठीक है, वो कहाँ पर है, किस समय क्या कर रहा है, इसके लिए ठीक है आपको आ, कोई भी एप्लीकेशन जो है विक्टिम के फ़ोन पे इंस्टॉल नहीं करना है। खाली आपको उसके एक बार आपको सेटिंग ये जो है उसका फ़ोन आपने अपने हाथ में लेना पड़ेगा, ठीक है, सेटिंग में जाना पड़ेगा और सेटिंग में आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा फाइंड my mobile, ठीक है, इस प्रकार से इसको आपको सर्च कर लेना है। तो उसके फ़ोन का एक बार जो है फाइंड my mobile जो है इस प्रकार से आपको उसको एक बार जो है ये भी इस प्रकार से एक्टिवेट आपको करना पड़ेगा। तो अगर आप ये कर दोगे तो उसको पता भी नहीं चलेगा कि ये ये सर्विस जो होती है, अगर आपका फ़ोन गुमशुदा हो जाता है, कहीं पे गुम हो जाता है, तो इसके लिए आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपको करना यह है कि आपका कोई भी एक ईमेल आईडी इस प्रकार से बना लीजिए कि उस विक्टिम को पता नहीं चलना चाहिए ये किसका ईमेल आईडी है। तो उसको एक बार क्या करना है, अकाउंट में जाकर, ऐड अकाउंट में जाकर यहाँ पर आपका जो गूगल का ईमेल आईडी है, ठीक है, इसको आपको दोस्तों इस प्रकार से जैसे आप लॉगिन करते हो कोई भी एक फेक ईमेल आईडी जो है आपको बना लेना है और यहाँ पर उसके विक्टिम के फ़ोन में उसको आपको लॉगिन कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको इस प्रकार से लॉगिन कर सकते हो, लॉगिन में भी आपको कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आने वाली है। तो दोस्तों अगर ये वाला आप यहाँ पे स्क्रीन पे दो फ़ोन देख रहे होंगे तो यहाँ पर जो लेफ्ट वाला जो फ़ोन है इसका जो लोकेशन है हम यहाँ पे ट्रैक करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इसका लोकेशन जो है मैं आपको बता दूंगा कि यहाँ पे मैं मैप्स में जाकर आप लोकेशन जो है वो देख सकते हैं और वही फ़ोन का जो लोकेशन है, ठीक है, हमने इस फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं किया है, खाली फाइंड my device इसको ऑन कर लिया है और यहाँ पर एक फेक ईमेल आईडी जो है उसको लॉगिन हमने कर लिया। तो यहाँ पर मैं आपको मेरा जो फ़ोन का लोकेशन है वो यहाँ पे आपको मैं दिखाना चाहूँगा और वही लोकेशन जो है, ठीक है, आपको यहाँ पे जो राइट वाला फ़ोन है इसमें दिखने वाला है। तो लोकेशन हमारा यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, लोकेशन आने में यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक डॉट आपको यहाँ पे दिख रहा है इस प्रकार से। तो ये जो है लोकेशन यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसे यहाँ पे बैक कर देता हूँ, ठीक है, इस प्रकार से लोकेशन है। अब आपको दोस्तों करना ये है कि आपको प्ले स्टोर पे चले जाना है राइट वाले फ़ोन में और गूगल का गूगल फाइंड my device इस प्रकार का एक एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, गूगल का है, ठीक है, आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हो, गूगल का ही ये प्रोडक्ट है। तो इसको आपको यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है। अब डाउनलोड करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैंने पहले से ही डाउनलोड किया हुआ है तो मैं खाली ओपन पे क्लिक करूँगा। तो दोस्तों आपको जब आप इसे ओपन कर दोगे, ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे इसका डाटा जो है वो क्लियर कर देता हूँ क्योंकि इसको मैंने इससे पहले ही ओपन किया है। तो इसका यूज़र इंटरफेस किस प्रकार से दिखता है ये मैं आपको यहाँ पे प्रॉपरली दिखाना चाहूँगा। तो इसको मैं इसका जो डाटा है आपको प्ले स्टोर से अगर यहाँ पे अगर आप डाउनलोड कर, कर सकते हो तो किस प्रकार से दिखेगा ये मैं यहाँ पे आपको क्लियर डाटा करके दिखाना चाहूँगा। ठीक है, इस प्रकार से क्लियर डाटा हो जाएगा। अब प्ले स्टोर प्ले स्टोर से आपने डाउनलोड किया तो ओपन पे मैं खाली क्लिक करूँगा। अब यहाँ पर साइन इन एज गेस्ट इस प्रकार से आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद, ठीक है, यहाँ पे आपको ईमेल और फ़ोन जो आपने यहाँ पे जो विक्टिम के ईमेल जो मोबाइल में जो हमने ईमेल डाला हुआ है उसको आपको यहाँ पे डाल लेना है। तो इस प्रकार से मैंने ये जो है, ठीक है, इस प्रकार से एक ईमेल आईडी जो है जो यहाँ पे लेफ़्ट वाले फ़ोन में मैंने डाला हुआ है, ठीक है, यहाँ पे स्पेस नहीं होगा। इस प्रकार से हमारा ईमेल आईडी जो है वो यहाँ पे हम डाल लेंगे। उसके बाद आपको उसी ईमेल आईडी से यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। ओके, तो यहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद एक बार ये पासवर्ड आपको यहाँ पे पूछने वाला है, तो पासवर्ड जो है वो यहाँ पे हमें दे देना है। तो यहाँ पे मेरा थोड़ा सा ईमेल आईडी जो है थोड़ा सा गलत हो चुका है, तो इसको मैं यहाँ से सुधार लेता हूँ इस प्रकार से। ये हमारा ईमेल आईडी यहाँ पे चला जाएगा और ईमेल आईडी के बाद यहाँ पर होगा ये कि थो, थोड़ी देर में हमारा यहाँ पे लॉगिन भी हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, हमें पासवर्ड यहाँ पे देना होगा, तो पासवर्ड भी जो है हम यहाँ पे दे देते हैं। ठीक है, जो अपने विक्टिम के फ़ोन में आपने जो ईमेल डाला हुआ है उसी को आपको यहाँ पे दे देना है। तो मेरा यहाँ पे गलत बता रहा है, मैंने, मुझे लगता है आ, कुछ यहाँ पे मैंने ईमेल आईडी डालते हुए गलती की होगी। तो यहाँ पे हमारा साइन इन जो है वो यहाँ पे हो जाएगा। अब जैसे साइन इन हो जाएगा, ठीक है, allow this using this app इस प्रकार से, तो यहाँ पे देखिए Samsung Galaxy J seven phone है, वो यहाँ पे क्या होगा, फाइंड माई डिवाइस में चला आएगा। अब इसका जो लोकेशन है देखिए आपको यहाँ पे दिख जाएगा, थोड़ी देर में लोकेशन यहाँ पे पता चल जाएगा दोस्तों। देखिए इस प्रकार से आ जाएगा। अब यहाँ पे आप लोकेशन देख सकते हो लेफ्ट वाले फ़ोन में, और वही लोकेशन जो है आपको राइट वाले फ़ोन में भी दिख जाएगा। ठीक है, इसको हम थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, तो एग्जैक्ट राइट लोकेशन ये यहाँ पे बता देगा, क्योंकि गूगल का प्रोडक्ट है तो गूगल मैप से ये लोकेशन जो है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम आपको यहाँ पे नहीं आने वाली। तो दोस्तों इस प्रकार से आप देख सकते हो कि अगर आपको अपने गर्लफ्रेंड का, बॉयफ्रेंड का, किसी का भी, हस्बैंड वाइफ का, किसी का भी live location आपको देख लेना है उसके मोबाइल में बिना कुछ एप्लीकेशन डाले हुए, तो दोस्तों इस वीडियो की मदद से आप ये सब कर सकते हो। तो दोस्तों इस प्रकार के टेक्निकल के वीडियो देखने के लिए आज ही ये जो आप चैनल देख रहे हो इसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को एनेबल कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।